हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके YouTube channel Gopal study studio में। तो दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूँ टेपर roller bearing के बारे में। दोस्तों, इसको टेपर roller bearing इसलिए बोला जाता है क्योंकि आप अगर रोलर का डाया देखेंगे तो रोलर एक तरफ से आपको मोटे दिखेंगे और दूसरी तरफ से पतले, मतलब कि डाया एक तरफ से ज़्यादा होगा रोलर का और एक तरफ से होगा कम। साथ ही ये roller bearing होती है, इसीलिए इसको टेपर roller bearing कहा जाता है। अब दोस्तों, टेपर roller bearing के पार्ट की बात करूँ तो ये रहा आउटर रेस और ये देखिए ये रहा इनर रेस, और साथ ही आपको जो केज दिख रहा होगा बाहर से, जो कि रोलर को इक्वी डिस्टेंस पे रखता है ताकि रोलर के बीच का गैप मेंटेन रहे। और रोलर तो होते ही हैं, तो इससे मिलके बनती है टेपर roller bearing. अब मैं आपको बताता हूं कि आप बेयरिंग को किस तरीके से पहचान सकते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं, तो देखिए अगर टेपर रोलर आपको दिखते हैं तो नॉर्मल सी बात है, ये टेपर roller bearing है। साथ ही आप इस तरीके से देख सकते हैं, देखिए अगर आप बेयरिंग का नंबर देखेंगे तो बेयरिंग का नंबर आपको दिख रहा होगा three zero two one one. तो मतलब दोस्तों ये टेपर roller bearing जो होती है वो थ्री से स्टार्ट होता है इनका नंबर, और तीस हज़ार की सीरीज में ये नंबर होता है, मतलब कि पाँच डिजिट का ये नंबर होता है। अब दोस्तों बात करते हैं कि आप किस तरीके से बेयरिंग का फेस और बैक पहचान सकते हैं। तो अब बात करें इस तरह से बेयरिंग की, तो बेयरिंग में ये हिस्सा आपको दिख रहा होगा, तो ये होता है दोस्तों फेस ऑफ the bearing, और यहाँ पे दूसरा साइड जो अपोजिट एंड होगा उसको हम कहेंगे बेयरिंग का बैक। अब दोस्तों बात करते हैं बेयरिंग के अरेंजमेंट की। तो बेयरिंग के अरेंजमेंट होते हैं back to back, face to face और टेंडम। बट यहाँ पे मैं सबसे पहले आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ कि बैक टू बैक अरेंजमेंट कैसे होता है। अगर आप मेरे पास दो बेयरिंग देख रहे होंगे तो ये दोस्तों बैक टू बैक अरेंजमेंट में लगी हुई है, क्योंकि यहाँ पे एक बेयरिंग का बैक जो है दूसरे बेयरिंग के बैक की तरफ है। यहाँ पे आप दोनों बेयरिंग के बैक देख सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए बैक टू बैक में बीच में कोई स्पेसर यूज़ कर सकते हैं ताकि आपके जो केज हैं वो बेयरिंग के केज टकराए ना आपस में। तो इस तरीके से बैक टू बैक अरेंजमेंट होता है दोस्तों। अब बात करते हैं दोस्तों बेयरिंग के एंगल का कि किस तरीके से ये एंगल बनता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों जो रोलर टेपर होते हैं उनके परपेंडिकुलर अगर हम एक्सिस खींचेंगे तो वो कुछ इस तरीके से आएगी। देखिए एक इस तरीके से एंगल बनेगा ऊपर की तरफ से और नीचे की तरफ से इस तरीके से। तो ये अगर मैं इस तरीके से बैक टू बैक बेयरिंग रख दूं तो मैं इसको डिनोट करूंगा जैसे कि मैंने स्केच से बनाया हुआ है। तो यहाँ पे दोस्तों आपको एक इंपॉर्टेंट चीज़ दिखेगी, जो डिस्टेंस बनती है बीच में, जो एक नॉच से दूसरे नॉच के बीच की डिस्टेंस बनती है वो यहाँ पे ज़्यादा बनती है। तो ज़्यादा बनने की वजह से क्या होगा कि आपको अगर ये बेयरिंग बॉल स्क्रू में यूज़ कर रहे हैं या फिर यूज़ कर रहे हैं स्पिंडल में, तो आपको वहाँ पे ज़्यादा लेंथ के लिए रिजिडिटी मिलेगी। तो आपका जो एंड होगा बॉल स्क्रू या फिर स्पिंडल वो रिजिड ज़्यादा होगा और हायर एक्सियल लोड ले सकता है। नहीं दोस्तों मैं बात करूं अगर फेस टू फेस बेयरिंग की, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अगर मैं बेयरिंग को देखिए दिखाऊं तो इस तरीके से दिखेगी।
यहाँ पे आप देख सकते हैं दोनों बेयरिंग के फेस एक दूसरे की तरफ हैं, इसीलिए इसको बोलते हैं फेस टू फेस अरेंजमेंट। साथ ही फेस टू फेस अरेंजमेंट से जो एंड होता है वो फ्लोटिंग हो जाता है। जैसे कि मैं बात करूं, जैसे कि हमने बैक टू बैक में बताया था आपको, जब बैक टू बैक होता है तो वहाँ पर आपको रिजिडिटी ज़्यादा मिलती है सपोर्ट एंड में। वहीं अगर फेस टू फेस अरेंजमेंट होगा तो आपको फ्लोटिंग एंड मिलेगा। यानी कि अगर आपका बॉल स्क्रू काफ़ी लंबा है, वाइब्रेशन ज़्यादा है और उनको आपको कहीं ना कहीं कंट्रोल करना है तो वहाँ पे आप फ्लोटिंग एंड they सकते हैं। तो फ्लोटिंग एंड का एक बड़ा फ़ायदा यह है कि आपका जो बेयरिंग में हीट जनरेशन कम हो जाता है और वहाँ पे बेयरिंग की लाइफ इम्प्रूव हो जाती है। दोस्तों अब मैं बताता हूँ कि ये फ्लोटिंग एंड होता क्यों है। यहाँ पे आप देख सकते हैं जब मैंने फेस टू फेस अरेंजमेंट रखा तो एल जो कि डिस्टेंस नोच की वो काफ़ी कम हो गई। जैसे कि हमने बैक टू बैक में देखा था ये एल वहाँ पे ज़्यादा थी, तो इसीलिए फ्लोटिंग एंड में आपको कम डिस्टेंस में ही रिजिडिटी मिलती है। इसीलिए इस बेयरिंग में अगर फेस टू फेस अगर आप रखेंगे बॉल स्क्रू सपोर्ट एंड का आप रिजिडिटी को कम कर सकते हैं। दोस्तों बात करते हैं कि इस बेयरिंग का यूज कहाँ किया जाए। तो नॉर्मली दोस्तों टेपर roller bearing जो होती है वो रेडियल कम थ्रस्ट बेयरिंग ज़्यादा होती हैं। तो ये थ्रस्ट जहाँ पे भी लोड जो होता है वो थ्रस्ट ज़्यादा होता है एज़ कंपेयर टू रेडियल, वहाँ पे हम टेपर roller bearing use करते हैं। तो दोस्तों रेडियल लोड डेवलप होता है normally speed of the spindle और बॉल स्क्रू, और वहीं जो दूसरा फोर्स होता है थ्रस्ट लोड, वो डेवलप होता है नॉर्मली कटिंग लोड की वजह से। तो अगर मैं बात करूं तो कटिंग लोड जहां पे हैवी रहेगा और साथ ही आरपीएम्स कम होंगे तो वहाँ पे आप इस बेयरिंग का यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि हमने नॉर्मली देखा होगा बड़े-बड़े स्पिंडल्स जहाँ पे कि हैवी मिलिंग कटर चल रहे हों या फिर वहाँ पे जो आरपीएम कम हो वहाँ पे हम टेपर roller bearing को back to back normally use करते हैं। अब देखिए टेपर roller bearing को आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको आईडी में प्ले दिखेगा एक। ये प्ले तब होता है जब बेयरिंग विदाउट लोडेड रहती है। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, जब भी बेयरिंग को असेंबल करते हैं तो वहाँ पे इनिशियली लोड करना पड़ता है इस बेयरिंग को, तो उसी को दोस्तों बोलते हैं प्री लोडिंग। दोस्तों आप समझते हैं कि प्री लोडिंग का क्या इम्पैक्ट होता है। दोस्तों नॉर्मली जो प्री लोडिंग की जाती है वो लॉक नट को टाइट करने पे की जाती है। लॉक नट टाइट होने के साथ साथ जो रोलर का इसके आउटर केज पे दबाव बढ़ते जाता है, जिसके कारण ये जो रोलर और हमारे आउटर केज में गैप कम होता चले जाता है। तो हैवी प्रीलोडिंग अगर हम करेंगे तो कहीं ना कहीं जो बेयरिंग है वो आउटर केज में टाइट हो जाती है और उसको रोटेशन में काफ़ी ज़्यादा फ्रिक्शन डेवलप होते हैं।
इन्हीं फ्रिक्शन की वजह से दोस्तों यहाँ पे हीट जनरेशन हो सकती है। तो ज़्यादा प्रीलोडिंग करने से क्या होगा कि हमारी बियरिंग में ज़्यादा हीट डेवलप होगी तो उससे कहीं ना कहीं ग्रीस हमारी मेल्ट हो जाएगी और बियरिंग भी जल्दी ख़राब हो जाएगी। वहीं अगर प्रीलोडिंग कम रह गई तो होगा क्या, जो थ्रस्ट लोड या कटिंग लोड के टाइम पे हमारा बेयरिंग में डिफ्लेक्शन ज़्यादा होगा। डिफ्लेक्शन ज़्यादा होने से कंपोनेंट की एक्यूरेसी, टूल लाइफ या कोई अन्य चीज़ें भी वहाँ पे इम्पैक्ट हो सकती हैं। तो इसीलिए प्रीलोडिंग ना तो बहुत ज़्यादा होनी चाहिए ना तो बहुत कम होनी चाहिए, तो वो एक specific as per bearing size ही होनी चाहिए। दोस्तों आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। आप कोई भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। फिर मिलेंगे स्किल इंडिया मिशन के साथ, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। पढ़ेगा इंडिया तो स्किल बनेगा इंडिया।